तो दोस्तों, कई बार हम जाने अनजाने में, कई बार शौक में या फिर कई बार अट्रैक्ट होकर हम गलती से नीलम या गोमेद पहन लेते हैं। नीलम या गोमेद एक ऐसे रत्न हैं जो कि पापी ग्रहों से यानी कि शनि और राहु से संबंध रखते हैं, पर यही रत्न पहनना हमारे लिए कई बार मुसीबत की घड़ियां ले आता है। अगर मान लीजिए आपकी कुंडली में राहु इलेवेंथ हाउस का है या फिर वर्ष फल में राहु इलेवेंथ हाउस का आ गया, तब इस केस में आपको ये ध्यान रखना है कि किसी भी कंडीशन में आपको नीलम या गोमेद रत्न बिल्कुल नहीं पहनना है। राहु इलेवेंथ हाउस में ऐसे जगह बैठकर आपके जीवन में अगर परेशानियां लेकर आएगा तो आपकी गलतियों के कारण लेकर आएगा, क्योंकि आपने इनसे संबंधित कोई रत्न, शनि से संबंधित कोई रत्न को आपने धारण कर लिया। जब शनि और राहु का मेल होगा, अगर मान लीजिए आप कोई जेमस्टोन पहनते हैं तो वो तीसरे खाने से संबंध रखता है और तीसरे से संबंध ग्यारहवें का बनता है। दोनों का आपसी संबंध, दो एक पापी ग्रहों की स्ट्रेंथ को आपने बढ़ा दिया तो जीवन में, आपके जीवन में जो भी परेशानियां आएंगी वो स्ट्रेंथफुल आएंगी, मतलब जो परेशानियां होंगी वो बड़े रूप में आएंगी और अचानक से ही आएंगी, क्योंकि राहु एक अचानक प्रॉब्लम देने का ग्रह है। आपके परिवार में किसी की अचानक मृत्यु हो सकती है, आपके चलते चलते काम अचानक से बंद पड़ सकते हैं, आपके कोई एक्सीडेंट, बड़े खर्चे या बड़े नुकसान या बड़ा घाटा आपके जीवन में कोई आ सकता है। आप शारीरिक रूप से परेशान हो सकते हो, आपके अपने कहीं ना कहीं दुश्मनी क्रिएट करके आपकी ज़मीन जायदाद को कहीं हड़प सकते हैं, आपके ऊपर बेमतलब के कहीं ना कहीं अदालती झंझट मुकदमेबाजी कर कर आपको परेशान कर सकते हैं, क्योंकि राहु इलेवेंथ हाउस में आता है तो अपने लोगों से भी वैर विरोध करा देता है, अपनी संतान को कहीं ना कहीं क्रिएट ये प्रॉब्लम्स क्रिएट करा देता है। इस तरह की प्रॉब्लम से आप बचे रहें तो ये गलती बिल्कुल ना करें। हाँ, शरीर के ऊपर आपको अगर कुछ पहनना है या फिर छल्ला पहन सकते हो या कड़ा पहन सकते हो, तो राहु के लिए एक स्पेशल और बेस्ट रेमेडी ये है कि आप लोहा या स्टील का कोई भी छल्ला या फिर कड़ा आप पहनिए, जिससे कि शनि कंट्रोल हो और साथ ही साथ राहु के बुरे प्रभावों से आपके बचाव हो सके। नीलम गोमेद ये जेमस्टोन की तरफ जाने के बजाय आप एक सिंपल रेमेडीज़ का ही सहयोग लीजिए, जिससे कि हम ग्रहों को शुभ तरीके से उनको हम खराब भी ना कर सकें और उनके अच्छे प्रभावों को भी अपने जीवन में ले सकते हैं। राहु ग्यारहवें खाने के बारे में इतना कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति जब परिवार में जन्म लेता है, कईयों के जन्म लेने पर तो इंसान के परिवार में खुशियां आ जाती हैं, पर अगर इस बच्चे की कुंडली में, इस व्यक्ति की कुंडली में कहीं पर भी मंगल खराब हो, मंगल बद हो, मंगल बुरी अवस्था का हो, तब इंसान के परिवार में बेमतलब की मौतें, परेशानियां शुरू हो जाती हैं। बच्चा जैसे जैसे बड़ा होता है वैसे वैसे उसके परिवार में दुख, दर्द और दरिद्रता ही आती है। इंसान कभी भी सुखों का भोग नहीं कर पाता है। इंसान का जो एक बचपन का एक फेस होता है वो काफ़ी कष्टों में बीतता है। इंसान बड़े में भी परेशानियां झेलता है, क्योंकि उसका बेस, उसको एक जो मदद पहुंचानी चाहिए थी परिवार वालों की तरफ से, वो नहीं मिल पाती है।
इंसान कई बारी ऐसा अपने पिता पर भारी होता है, पिता के ऊपर कहीं ना कहीं मंदे वाकयात, बेमतलब की परेशानियां आती हैं। आपने देखा होगा कई बार बच्चे का जन्म होने के बाद मैरिड लाइफ में डिस्प्यूट प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती हैं। कईयों के बाप भाग जाते हैं घर से, कई बार घर छोड़ जाते हैं, बच्चों को यतीम हालत में छोड़ जाते हैं। बृहस्पति जब कुंडली में ख़राब हो और राहु इस तरह से आपकी कुंडली में आ जाए तो समझ लीजिए बच्चे के लिए कहीं ना कहीं मुश्किलें ये क्रिएट कर देता है। तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, काले नीले कपड़ों से परहेज रखना है। एक लोहे का कड़ा आप ज़रूर सीधे हाथ में पहन के रखिए, चाहे तो स्टील का छल्ला ही पहन के रखिए। शरीर पर किसी भी तरह से फौलाद होना आपके जीवन में अच्छे असर लेकर आएगा। और साथ ही साथ आपने ये ध्यान रखना है कि आपको बृहस्पति का साथ करना है। शरीर पर सोना कायम रखिए, चंद्रमा के असर को मजबूत रखिए। आप चांदी के गिलास में ज़रूर पानी पिया करिए। आप अपने पास एक चांदी की डिबिया में केसर डाल के रखिए अपने पास, चाहे अपने बैग में रखिए, चाहे अपने पॉकेट में रखिए, चाहे अपने घर में रखिए। ऐसी जगह रखिए जहाँ पर आपका ज़्यादा उठना बैठना है, जिससे कि आपके बृहस्पति के फल मजबूत हो सकें। तो ये कुछ छोटे-छोटे उपाय और जानकारी है जो आपको राहु और जो आपकी गलती जेमस्टोन से होने वाली थी, नीलम और गोमेद से, उससे आपको बचा के रखेंगे। बाकी नई जानकारी के साथ नई वीडियो में फिर दोबारा मिलते हैं। तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।